नमस्कार मित्रों, आप सभी का Astro Science में हार्दिक अभिनंदन है। मित्रों, जो आने वाला धनतेरस है, इसके लिए आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा करना, इस दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा करना अति शुभ माना जाता है। जब प्रभु धन्वंतरी प्रकट हुए थे तब उनके हाथों में अमृत से भरा हुआ कलश था। धन्वंतरी जयंती या धन त्रयोदशी, इस तिथि में अगर आप भगवान धन्वंतरी की पूजा करें और साथ ही महालक्ष्मी की पूजा आप करें, ऐसे में आपको धन से जुड़े हुए फायदे धनतेरस में जरूर मिलते हैं। मित्रों, आपको बता दें, भगवान कुबेर की भी पूजा करने का इस दिन प्रथा है। तो मित्रों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस धनतेरस पर कुछ राशियां ऐसी हैं जिनकी किस्मत ज़्यादा मेहरबान रहने वाली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। तो मेष राशि के जातक, धनतेरस के दिन से आपका भाग्य बदलने वाला है। इस दौरान अगर आप अपना सोच सकारात्मक रखते हैं तो चीज़ें आपके लिए बेहतर होने वाली है। अगर आप बहुत समय से सफलता के लिए जूझ रहे हैं, प्रयासरत थे, तो वो आपको मिल रहा है। अगर आप व्यापारिक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो ये वक्त आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहने वाला है। आपकी क्षमता जितनी है उसको साबित करने के लिए आप सदैव ही तैयार रहेंगे। तो धनतेरस से आपका भाग्य प्रबल हो रहा है, क्योंकि बुधदेव भी आपके लिए अनुकूल परिस्थितियां ला रहे हैं। तो मेष राशि के जातक आर्थिक धन लाभ के लिए तैयार रहें। अगली राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों के लिए कार्यक्षेत्र में उनके जो वरिष्ठ अधिकारी हैं उनसे उन्हें काम के सिलसिले में सराहना मिलने वाली है। इस धनतेरस में वृषभ राशि के जातकों के जो सोच है, जो विचार हैं, वो व्यवहारिक रूप से कोई निष्कर्ष पर पहुंचने में कामयाब रहेंगे। वैवाहिक जीवन में आपके वैवाहिक जोड़ीदार के साथ आपकी समझबूझ और बढ़ने वाली है। इस धनतेरस में आपको आर्थिक धन लाभ तो होगा ही, साथ ही विभिन्न प्रकार के व्यंजनों का आप स्वाद लेंगे और आनंद का अनुभव करेंगे। हालांकि वृषभ राशि के जातक इस धनतेरस में हो सकता है कि अपने प्रेम में जरूरत से ज़्यादा भरोसा करें, कुछ ऐसा करने को प्रेरित हो जाएं जो आप नहीं चाहते हैं, लेकिन आपके लिए कुल मिलाकर धनतेरस के बाद भाग्य का साथ मिलने वाला है। बात करते हैं मिथुन राशि के लिए। तो मिथुन राशि चंचल राशि है और इनके राशि के स्वामी बुधदेव हैं। इनमें धनतेरस के बाद जिज्ञासाएं बढ़ने वाली है चीज़ों को समझने के लिए। इस दौरान आप कुछ ना कुछ करने की चाहत रखेंगे और जल्द से जल्द आप चाहेंगे कि आप सारे ही चीज़ों का ज्ञान प्राप्त कर लें। हालांकि आपका ये गुण बस ये समझ लें कि आपको लोगों के साथ और ज़्यादा विश्वास के पात्र बनाएगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। जिन चीज़ों की आप तलाश कर रहे हैं उनके लिए प्रयास तेज कर दें। इस धनतेरस के बाद वो चीज़ें आपको प्राप्त हो जाएंगी। इस दौरान बहुत सारे मित्र आपके बनेंगे, प्रेम संबंध में आप पड़ेंगे, प्रेम जीवन में एक दूसरे के साथ सामंजस्य अच्छा रहेगा। जो भी मनमुटाव थे वो दूर होंगे। छोटी दूरी की यात्राएं भी आपके लिए बन सकती हैं, जिन यात्राओं से आपको आनंद की प्राप्ति होगी।
इसके बाद जो कर्क वाले हैं, आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव और भावनात्मक रहने वाले हैं, क्योंकि इस समय देखिए आप परिवार और दोस्तों के बहुत ज़्यादा करीब रहेंगे। आप चाहेंगे कि आपका कोई केयर करे। हालांकि दूसरों की भावनाओं को समझने में आपको धनतेरस के बाद थोड़ी दिक्कतें आ सकती हैं। इस वक्त में अगर आप मीडिया ग्लैमर से जुड़े हुए हैं तो वक्त आपके लिए बहुत अच्छा है, आपको सफलता प्राप्त होगी। और इस धनतेरस में आप जो भी पल अपने परिवारजनों के साथ, अपने मित्रों के साथ बिताएंगे, इन पलों से आपको एक सकारात्मक ऊर्जा मिलेगी और आप एकदम विश्वास के साथ, एकदम कॉन्फिडेंस के साथ अपने जीवन में आगे बढ़ने वाले हैं। अगर आप लंबे समय से विदेश जाना चाहते हैं तो धनतेरस से आपका भाग्योदय होगा, विदेश जाने की संभावनाएं आपके लिए बनेंगी। तो कर्क राशि के जातक धनतेरस के बाद आपका मनोबल पूर्णतः बढ़ने वाला है। आप जो भी करेंगे उसमें अपना पूर्ण योगदान दे, सफलता आपके कदम चूमेगी। बात करते हैं सिंह राशि के लिए। सिंह राशि धनतेरस के बाद से आपका भाग्य उदय तो बिल्कुल होगा, साथ ही आप में जो लीडरशिप क्वालिटी है वो भी आपका बढ़ने वाला है। इस दौरान आप दूसरों पर अपना अधिकार जमाएंगे, जिसके कारण आपको लगेगा कि हाँ, आप सब कुछ प्राप्त तो करेंगे, पर आपको इसके लिए हमेशा एक्टिव रहना होगा। आपके विचारों को लोगों को बताने का तरीका इस दौरान लोगों को बेहतर लगेगा। लोग आपको समझेंगे, लेकिन कुछ लोग आप जितना भी अच्छा कर ले वो बुरे ही सोचते हैं, तो कुछ आपको अहंकारी भी सोचेंगे। इसीलिए प्रसिद्धि पाने में वास्तविकता को ना भूलें और आपके कॉन्फिडेंस को कोई चोट ना पहुंचाए, इसका ध्यान बिल्कुल रखिएगा। कन्या राशि के जातक, कन्या राशि वालों के लिए धनतेरस के बाद से ही उनका जो मस्तिष्क है, उनके जो विचार है, वो बहुत ज़्यादा सकारात्मक रहेंगे, सुचारू रहेंगे। आपका मनोबल बढ़ा हुआ रहेगा। इस दौरान आप असाधारण तरीके से चीज़ों को समझेंगे और आगे बढ़ेंगे। जीवन के तमाम चुनौतियों का, परेशानियों का आप सामना करेंगे। लोग आपके विचारों को समझेंगे। और यदि आप मैथमेटिक्स, अकाउंट्स या वैज्ञानिक क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं या ऐसे कार्यस्थल पर काम करते हैं जहां हिसाब होता है, तो आपके लिए ये वक्त बढ़िया है। देखिए कन्या राशि के जातक धनतेरस के बाद आपके लिए भाग्य तो अच्छा है, लेकिन काम के प्रति कोई लापरवाही ना करें, नहीं तो नुकसान उठाना पड़ सकता है। समझदारी से चीज़ों को करें तो कन्या राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। बात करते हैं तुला राशि के जातकों के लिए। तुला राशि के जातक धनतेरस का समय बस ये मान ले कि आपके जीवन में ढेरों खुशियां लेकर आने वाला है। इस दौरान आप लोगों को समझा पाएंगे, विपरीत लिंग आपके तरफ आकर्षित होंगे। हालांकि खर्चे भी कराएगा धनतेरस के बाद का वक्त। अपने विचारों को तमाम लोगों को समझाने के लिए आप बिल्कुल तैयार रहेंगे, लेकिन आप में जो निर्णय लेने की क्षमता है वो कहीं ना कहीं कम दिखती है। इस दौरान दूसरों की आलोचना ना करें, अपनी मर्यादाओं का ध्यान रखें, नहीं तो कहीं ना कहीं आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। धनतेरस के बाद से ही तुला राशि के जातक अपने काम पर ज़्यादा फोकस करने वाले हैं, तो दोस्त और परिवार से थोड़ी दूरियां स्वाभाविक है कि आपकी बनने वाली है। हालांकि धनतेरस के बाद तुला राशि के जातकों के लिए समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है। वृश्चिक राशि के जातक, वृश्चिक राशि के लिए धनतेरस के समय से ही उनके कार्य क्षेत्र में उन्हें सराहना दिलवाएगा। इस दौरान आप अच्छे कार्य करेंगे। हालांकि बातचीत में अपनी कठोरता ना बढ़ाएं, परिवारजनों का सम्मान करें और जीवन में अपनों के साथ मतभेद ना होने दें। काम को ऊंचाई देने के लिए आप बहुत काम करेंगे, बहुत सतर्क रहेंगे, हार्ड वर्क करने वाले हैं। बस थोड़ा ध्यान रखिएगा कि कोई भी आपका फ़ायदा ना उठाए और ख़ासकर उग्र राशियों से आपको सतर्क रहना है। धनतेरस के बाद का समय वृश्चिक राशि वालों के लिए वैसे इतना अच्छा नहीं बोल सकते हैं, पर सामान्य रहेगा। बात करते हैं धनु राशि के लिए। धनु राशि के जातक अपने धार्मिक गतिविधियों पर इस समय ज़्यादा खर्चा करेंगे। लीडरशिप की आप में क्वालिटी बढ़ने वाली है। नेतृत्व करने का आप में क्षमता बढ़ेगा। यह समय आपके लिए अनुकूल है। अगर आप खाने पीने के चीज़ों से जुड़े हुए हैं, व्यापारी हैं, तो आपके लिए ये वक्त बहुत ही बढ़िया है। इस दौरान आपका मन आध्यात्मिक चीज़ों को जानने का, समझने का ज़्यादा मन करेगा। जो विद्यार्थी हैं उनका पढ़ाई लिखाई में ज़्यादा फोकस रहेगा। इस समय समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, प्रतिष्ठा बढ़ेगी। धनुराशि के जातक देखिए, धनतेरस के बाद जो भी जल तत्व की राशि है उनसे आपको फायदा पहुंचेगा, तो उनसे बेहतर रिश्ते बनाए रखें। मकर राशि के जातक, मकर राशि के लिए धनतेरस के बाद का जो समय है वो बहुत ही अनुकूल रहने वाला है। जो भी मेहनत आप कर रहे हैं उसका फल आपको मिलेगा। समाज में आपकी जो छवि है वो भी और बेहतर बनेगी। कामयाबी आपको मिलने वाली है। जीवन की समस्याओं का समाधान निकालने में आप कामयाब रहे। आपका पर्सनल जो जीवन है वो एकदम से अनुशासित रहेगा। आप एक बेहतर जीवन जिएंगे। धनतेरस के बाद का वक्त आपके लिए बढ़िया है। इस दौरान आपके लिए माँ लक्ष्मी भी मेहरबान रहेंगी। दोस्तों और परिवारजनों के साथ आप बातचीत एकदम टू the point करेंगे, जो आपके लिए एक प्लस पॉइंट है। बस इस दौरान आप एकदम सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें, क्योंकि भाग्य का साथ तो आपको मिल ही रहा है। बात करते हैं कुंभ राशि के लिए। धनतेरस का समय कुंभ राशि के जातकों के लिए खुशियों भरा रहने वाला है। हालांकि कुंभ राशि के जातकों के मन में नकारात्मक और सकारात्मक दोनों ही सोच आने वाली है। आप अपने कार्यों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाएंगे, जिसके कारण आप गैर जिम्मेदार रवैया अपना सकते हैं, तो इसका ध्यान जरूर रखें। इसके अलावा अगर बात करें, कुंभ राशि के जातक दूसरों की मदद करेंगे, समाज में अपना योगदान देंगे। हालांकि कुछ नियमों का पालन करना आपके लिए मुश्किल है, कुछ मुश्किलें आपके लिए खुद ब खुद कम होंगी। आप अपनी समझदारी से चीज़ों को आसान आप बना पाएंगे। इस समय अगर आप कोई राय बनाएंगे तो दृढ़ता से उसका पालन भी करेंगे। इस समय आप थोड़े जिद्दी भी हो सकते हैं। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए धनतेरस के बाद का समय अच्छा रहेगा। धनतेरस के बाद विद्यार्थियों के लिए चीज़ें अच्छी हैं, थोड़ी बहुत मुश्किलें आएंगी लेकिन उसका पार भी आप पा लेंगे। मित्रों, बात कर लेते हैं मीन राशि के लिए धनतेरस के बाद का समय मीन राशि वालों को सकारात्मक तरीके से आगे बढ़ाने वाला है, लेकिन धनतेरस के बाद किसी भी अन्य लोगों पर जल्द भरोसा ना करें। ऐसा करने से आपको धोखा प्राप्त हो सकता है। इसीलिए धनतेरस के बाद किसी पर ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा आप ना करें। पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़े, खासकर अगर आप पार्टनरशिप में काम करते हैं तो ज़रा संभल कर रहिए। दूसरों की बातों को आप समझेंगे, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा भावनाओं में ना बहें। देखिए, मीन राशि के जातक धनतेरस के बाद का जो समय है, इस समय अगर आप अपने बारे में ज़्यादा विचार करें अपने उन्नति के लिए तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी भाग्य धनतेरस के बाद आपका अच्छा ही है। तो मित्रों, आज के लिए विदा लेते हैं। आशा करते हैं आपको जानकारी अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ही दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, धन्यवाद।